क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास लोकप्रिय कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेषांक कार्यक्रम में बात करेंगे सूर्य के राशि परिवर्तन के बारे में। जी हाँ, 16 नवंबर 2018 को सूर्यदेव वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे और वृश्चिक राशि में सूर्यदेव के गोचर करने से आप सभी 12 राशि वालों के जीवन में कुछ शुभ या कुछ अशुभ प्रभाव हो सकता है। तो यह आपके और हमारे लिए जानना बेहद ही जरूरी है। जानेंगे इस कार्यक्रम में सूर्य के राशि परिवर्तन से आपके जीवन में क्या कुछ हो सकता है प्रभाव। सूर्य पिछले एक महीने से तुला राशि में गोचर कर रहे थे और 16 नवंबर 2018 को वो वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे और एक राशि एक राशि में भगवान सूर्यदेव पूरे एक महीने तक रहेंगे। सूर्यदेव सिंह राशि के स्वामी हैं। वैदिक ज्योतिष में सूर्यदेव को ग्रहों का राजा माना गया है। कुंडली में स्थित होकर यह ग्रह पिता, पूर्वज, कैरियर, मान सम्मान एवं आत्मा के प्रकाश को प्रभावित करता है। तो हमारे जीवन में सूर्यदेव के वृश्चिक राशि में गोचर करने से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्रभाव होने वाला है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों तक के जीवन में क्या कुछ हो सकता है सूर्यदेव के इस राशि परिवर्तन से प्रभाव। शुरुआत करें उससे पहले जिन दर्शकों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं वो वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब लिखे हुए बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद जस्ट बगल में घंटी के आकार के बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर ऐसे ही धर्म एवं ज्योतिष से जुड़ी अनेक रहस्यपूर्ण महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त होती रहे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले मेष राशि वालों के जीवन में सूर्यदेव के इस गोचर परिवर्तन का क्या कुछ हो सकता है प्रभाव।
मेष राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से आठवें घर में गोचर करेंगे। इस कारण समाज में आपकी छवि खराब हो सकती है। गलत कार्यों में फंसने से खुद को रोकना जरूरी है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना बेहद ही जरूरी है, नहीं तो आपको बुखार और सिर दर्द जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कोई विरोधी, कोई शत्रु आपके खिलाफ सर उठा सकते हैं। गलत संगत से इस अवधि में बचें, अन्यथा मुश्किल में आप पड़ जाएंगे। पारिवारिक जीवन में समय अच्छा रहेगा। जुए और सट्टे की लत से खुद को दूर रखना बेहद जरूरी है, नहीं तो धन हानि का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपके द्वारा छुपाए गए राज भी कुछ बाहर आ सकते हैं। इस अवधि में आपको सूर्यदेव के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए भगवान विष्णु की पूजा नियमित रूप से पूरे महीने करनी चाहिए। इससे आपको लाभ अवश्य मिलेगा। अब आइए जानते हैं सब राशि वालों के जीवन में क्या कुछ होगा सूर्यदेव के राशि परिवर्तन का प्रभाव। वृषभ राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से सातवें भाव में गोचर कर रहे हैं। इस दौरान आपको कार्य क्षेत्र में नई जिम्मेदारियां मिल सकती है। कैरियर में ग्रोथ होने का समय दिख रहा है। एक तरफ जहां आपके कार्य क्षेत्र में खुशियों की धूम रहेगी, वहीं पारिवारिक जीवन में तनाव का सामना करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ विवादपूर्ण स्थितियां बन सकती है। जीवन साथी के सेहत में गिरावट आ सकती है। बच्चे भी आपके इस आपसी विवाद से प्रभावित हो सकते हैं। प्रभावशाली स्तर पर आपको इस विचार को ध्यानपूर्वक देना है कि किस प्रकार से आप ऐसे मुश्किल परिस्थिति से बचकर निकल सके। पारिवारिक स्तर पर आपको बेहद ही सौम्यता से आगे बढ़ना होगा। इन सभी अशुभ प्रभावों से बचने के लिए आपको प्रत्येक रविवार को गुड़ का दान करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से छठे भाव में गोचर करेंगे। यह गोचर आपके लिए शुभ फलदायी होगा। इस दौरान आपके द्वारा किए गए प्रयास में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। धन लाभ के भी अच्छे योग नजर आ रहे हैं। कार्यक्षेत्र और व्यक्तिगत जीवन दोनों जगह आप विरोधियों को हराकर आगे बढ़ेंगे। सेहत आमतौर पर अच्छी रहेगी। मौसमी दिक्कतों से खुद को संभालने का आपको प्रयास करना चाहिए। इस महीने आपके आर्थिक स्थिति काफी मजबूत रहेगी। सरकार से जुड़े किसी कार्य में आपको लाभ प्राप्त होने वाला है।
आपके आत्मविश्वास और आत्मसम्मान में वृद्धि होगी। सुख और शांति का अनुभव प्राप्त करेंगे। पूरे महीने आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करना आपको बहुत ज्यादा शुभ फल प्रदान करने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से पांचवें भाव में गोचर कर रहे हैं, जो आपके लिए बहुत बड़े आर्थिक लाभ का कारण बन सकते हैं। इस अवधि में आपको कई प्रकार का लाभ मिलने वाला है। खास करके कैरियर में नई छलांग आप लगा सकते हैं। पुराने कर्जों से आपको मुक्ति मिलेगी। प्रेम संबंध और पारिवारिक जीवन में कुछ हद तक तनावपूर्ण स्थितियां बन रही है। बच्चों को भी किसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन जीवन साथी को इस समय का लाभ प्राप्त होगा और धैर्य के साथ आगे बढ़कर आप अपनी परेशानियों को सुलझा सकते हैं। इस अवधि में आपके अंदर थोड़ा बहुत घमंड भी आ सकता है, अहंकार आ सकता है। इस अहंकार से आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। इस अवधि में आप यदि संभव हो तो गरीब मरीजों के उपचार में आप कुछ मदद कर सकते हैं आर्थिक रूप से, तो यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उत्तम होगा। अब आइए बात करते हैं सूर्यदेव की खुद की राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले आपकी राशि से सूर्यदेव चौथे भाव में गोचर करेंगे। इनके प्रभाव स्वरूप आपको सरकारी लाभ प्राप्त हो सकता है। आप घर, गाड़ी आदि सुविधाजनक लाभ प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। आपके जीवन साथी को कोई उच्च पद प्राप्त हो सकता है। आपकी सामाजिक छवि और बेहतर तरीके से उभर कर सामने आएगी। निजी जीवन में कुछ हद तक तनाव रह सकता है। माता की सेहत में आपको ध्यान रखना चाहिए। इस एक महीने के अंदर आप कोई अस्थायी संपत्ति भी खरीद सकते हैं या खरीदने की योजना बना सकते हैं। इस महीने आपको सूर्यदेव के प्रभाव को और भी शुभ बनाने के लिए प्रतिदिन सुबह उठकर सूर्य नमस्कार करना आपके लिए बहुत लाभकारी रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से तीसरे भाव में गोचर करेंगे। इस कारण आपके अंदर साहस और हिम्मत की कमी आप महसूस कर सकते हैं, किंतु आप अपने संकल्प के प्रति अडिग रहेंगे तो लाभ निश्चित तौर पर मिलेगा। आत्मबल को मजबूत रखते हुए आप विरोधियों को पछाड़ सकते हैं। इसके लिए आपको खुद में भरोसा रखना होगा। परिवार में या रिश्तेदारों के साथ मतभेद हो सकते हैं। कार्य क्षेत्र में बदलाव या जॉब बदलने का मन बन सकता है।
इस दौरान आपको आर्थिक लाभ होगा, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, यात्राओं का भी योग नजर आ रहा है। प्रभावशाली लोगों से मेलजोल बढ़ेगा। इस अवधि में रविवार के दिन आप गरीब बच्चों को गेहूं का दान करें, इससे आपको लाभ अवश्य मिलेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से दूसरे भाव में गोचर करेंगे। इनके प्रभाव से आपकी भाषा शैली काफी कठोर हो सकती है। इस कारण परिवार में विवाद भी हो सकते हैं। गलत विचार के लोगों से आपका सामना हो सकता है। आय में वृद्धि को लेकर कुछ परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन आप अपने कर्मठता से अपनी स्थिति को संभाल लेंगे और बहुत बड़ी मात्रा में धन जमा कर पाएंगे। इस अवधि में आपको स्वास्थ्य में विशेष रूप से ध्यान देना है, खास करके नेत्र रोग, सिर दर्द और बुखार जैसी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है। इस दौरान भरपूर मात्रा में पानी पीने से आपको अधिक लाभ होगा। किसी प्रॉपर्टी से मुनाफा होने के संकेत दिख रहे हैं। इस अवधि में भगवान सूर्यदेव के प्रभाव को और भी शुभ बनाए रखने के लिए रविवार के दिन लाल फूल और लाल कपड़ा दान करना आपके लिए बहुत लाभकारी रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि में गोचर करेंगे। प्रथम भाव में ही वो स्थित रहेंगे। इस दौरान आपके काम में रुकावटें आती रहेंगी। हालांकि आपको पूरा ध्यान अपने काम पर केंद्रित करना होगा। आपके स्वभाव में बदलाव आ सकता है और इस अवधि में आपके अहंकार एवं गुस्से में भी वृद्धि हो सकता है। इन बातों में आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। अप्रत्याशित यात्राओं के भी योग बन रहे हैं। स्वास्थ्य कुछ कमजोर रह सकता है। आप पर तनाव भी हावी रह सकता है। ध्यान करने से आपको लाभ मिल सकता है। कैरियर में उतार चढ़ाव संभव है, इसलिए आप प्रतिदिन भगवान सूर्यदेव की पूजा करें, उन्हें जल चढ़ाएं, जिससे आपको इन सभी प्रकार के अशुभ प्रभावों से बचने का बहुत अच्छा अवसर प्राप्त हो सके। अब आइए बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से बारहवें भाव में गोचर करेंगे। इस दौरान आपके स्वास्थ्य से जुड़ी समस्या हो सकती है। आंखों से संबंधित दिक्कतें या बुखार, पेट दर्द, अनिद्रा जैसी शिकायत हो सकती है। दूर की यात्रा करने का योग बन रहा है। विदेश जाने का मौका भी आपको मिल सकता है। आपके खर्चों में वृद्धि होने के योग दिख रहे हैं। दोस्तों के साथ तनाव भी हो सकता है। आपका नाम खराब हो जाए ऐसा कोई काम आप ना करें। आपको संयम एवं धैर्य से काम लेने की जरूरत है। मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने वाले लोगों को लाभ हो सकता है। मानसिक शांति के लिए पानी में सिंदूर एवं लाल फूल डालकर भगवान सूर्यदेव को अर्पित करें, इससे आपको लाभ अवश्य मिलेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे। इस दौरान आपको अप्रत्याशित लाभ मिलने की संभावना नजर आ रही है। उच्च अधिकारियों के साथ उठना बैठना होगा। अधिकारियों का सहयोग आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। आपके हुनर की पहचान होगी और आपकी कद्र बढ़ने वाली है। कार्य क्षेत्र में प्रमोशन हो सकता है या कई नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। आपको किसी अवार्ड से भी नवाजा जा सकता है। इससे आपके आत्मसम्मान में वृद्धि होगी। कोई ऐसा शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। परिवार और पिता से सहयोग प्राप्त होगा, लेकिन प्रेम संबंधों में मनमुटाव की संभावना बन रही है। आपको यदि व्यापक रूप से देखें तो सूर्यदेव का यह गोचर आपके लिए अत्यंत ही लाभदायी साबित होगा। सूर्यदेव के उपाय को आप खास करके और शुभ बनाने के लिए करें तो यह आपके लिए बेहतर है। खास करके तांबे के बर्तन से भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले आपकी राशि से सूर्यदेव दसवें भाव में गोचर करेंगे। इस एक महीने में आपको कार्य क्षेत्र में तरक्की हासिल होगी। आपके अंदर अहंकार की भावना आ सकती है, इससे आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। पारिवारिक जीवन में वाद विवाद की स्थिति रह सकती है। सरकारी नौकरी करने वाले लोगों को इस दौरान लाभ मिल सकता है। आपके कार्यों की प्रशंसा होगी। आपके आत्मसम्मान में वृद्धि होगी। व्यस्तता के कारण आप चाहकर भी परिवार को समय नहीं दे पाएंगे। इस कारण घर में कोई कलह क्लेश की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। दाम्पत्य जीवन में मन मुटाव रह सकता है। आप केसरिया रंग के कपड़े रविवार के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में दान करें, यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि वालों के जीवन में सूर्यदेव के गोचर परिवर्तन से क्या कुछ हो सकता है प्रभाव। मीन राशि वाले सूर्यदेव आपकी राशि से नौवें भाव में प्रवेश करेंगे। जीवन में संघर्ष बढ़ सकता है और हर कार्य को पूरा करने के लिए आपको कुछ अधिक परिश्रम करना पड़ सकता है। पिता की सेहत को लेकर सतर्कता बरतें। कार्यक्षेत्र में बदलाव और ट्रांसफर की संभावना बन रही है। पारिवारिक जीवन में विवाद रह सकता है। धार्मिक और रीति रिवाजों के कार्यों में आपका मन लगने वाला है। कई तरह की चुनौतियां आपके अंदर सामने आती हुई आपको नजर आएगी। मेहनत से सफलता आपको मिल सकती है, इसलिए अधिक परिश्रम करें। आपको मानसिक तौर पर शांति का एहसास होगा। यात्राओं के योग बन रहे हैं। लाभ में वृद्धि के लिए आपको प्रत्येक रविवार लाल फूल मंदिर में अर्पित करें। इससे आपके जीवन में शुभ फल प्राप्त होने में सफलता मिल सकती है। तो दर्शकों, आपने देखा सूर्यदेव के राशि परिवर्तन से आप सभी राशि वालों के जीवन में क्या कुछ शुभ या अशुभ प्रभाव पड़ सकता है। इसी प्रकार से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक रहस्यपूर्ण महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।